नमस्कार, स्वागत है आपका Mechtech ITI YouTube channel में। आज हम लेकर के आ रहे हैं आ, आ, basic cosmetology ट्रेड के 25 important question. तो चलिए शुरू करते हैं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियोस आपको समय पर प्राप्त होते रहें। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, which types of henna designs are popularly used in India? किस प्रकार की मेहंदी आकार भारत में अधिक प्रयोग किए जाते हैं? आपके ऑप्शन है A paisley, B floral, D geometrical रेखागणित, डी रिलीजियस सिंबल्स धार्मिक आकृति। हमारा सही जवाब है ए बी फ्लोरल। अगला प्रश्न है, on which body parts mehndi designs are not made? Mehndi design कहाँ पर बनाए जाते हैं? हमारे ऑप्शन है ए हैंड एंड लेग्स हाथ पर, हाथ और पैरों पर, बी हेयर बालों पर, सी हेड सिर पर, डी चेस्ट छाती पर। इसका सही जवाब है ए हैंड एंड लेग्स हाथ और पैरों पर। अगला प्रश्न है, in which countries henna design designing is done? किन देशों में हिना डिजाइनिंग की जाती है? आपके ऑप्शन है A India Pakistan Rome, Bharat Pakistan Germany Rome, B India Pakistan Poland, Bharat Pakistan Australia Poland, C India Pakistan macro Morocco, D India Pakistan America. इसका सही जवाब है C India Pakistan Morocco. Next question है, which product is mixed with henna powder for designing? Mehndi पर मेहंदी का पाउडर डिजाइन के लिए किस उत्पाद से मिलाकर उपयोग किया जाता है? आपके ऑप्शन है ए वाटर पानी, बी ऑयल तेल, सी कलर रंग, डी मिल्क दूध। इसका सही जवाब है ए वाटर पानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what type of colour is obtained from henna plant? Mehndi का पौधा किस प्रकार का रंग प्रदान करता है? आपके ऑप्शन है ए डार्क रेड गाढ़ा लाल, बी वीक रेड हल्का लाल, सी लाइट रेड बहुत हल्का लाल, डी लाइट येलो हल्का पीला। इसका सही जवाब है ए डार्क रेड गाढ़ा लाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the first step in tattoo designing? Tattoo design का पहला क्रम क्या है? आपके ऑप्शन है A remove hair from skin tattoo के लिए त्वचा से बाल हटाना, B to disinfect the tools उपकरणों को कीटाणु रहित करना, C the to save the area tattoo के लिए त्वचा को साफ करना, डी टू अरेंज मटेरियल सामान को व्यवस्थित करना। इसका सही जवाब है B to disinfect the tools उपकरणों को कीटाणु रहित करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, for tattoo designing which protective clothing used? Tattoo design के लिए कौन से सुरक्षात्मक कपड़ों का प्रयोग किया जाता है? आपके ऑप्शन है ए हेलमेट, बी गॉगल्स चश्मा, सी ग्लव्स दस्ताने, डी ओवरऑल सभी। इसका सही जवाब है सी ग्लव्स दस्ताने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are the benefits of mehndi? Mehndi के क्या फ़ायदे हैं? आपके ऑप्शन है ए नरिश हेयर, बालों को चमक देता है, D B does not have chemical process, इसकी कोई रासायनिक प्रक्रिया नहीं होती, सी गिव्स रेड कलर, लाल रंग देता है, डी अबव ऑल सभी। इसका सही जवाब है डी अबव ऑल सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, for how many weeks henna effect design lasts? Mehndi के डिज़ाइन का प्रभाव कितने दिन तक रहता है? आपके ऑप्शन है ए वन वीक, एक सप्ताह, बी टू वीक, दो सप्ताह, सी थ्री वीक, तीन सप्ताह, डी फोर वीक, चार सप्ताह। इसका सही जवाब है बी टू वीक, दो सप्ताह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the another name known as back brushing? Back brushing को किस नाम से जाना जाता है? आपके ऑप्शन है A matting, B retting, C tufting, D cupping. इसका सही जवाब है बी रेटिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when is the base roller used on the hair? On base roller का प्रयोग कब किया जाता है? आपके ऑप्शन है A to get more volume, बालों को उभार देने के लिए, बी टू स्ट्रेटन हेयर, बालों को सीधा करने के लिए, C to give light curl, बालों को हल्का घुंघराला बनाने के लिए, टू गिव हैवी कर्ल, बालों को अधिक घुंघराला बनाने के लिए। इसका सही जवाब है A to get more volume, बालों को उभार देने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which pattern is given in curly hair styling? Curly hair styling में कौन सा पैटर्न बनता है? आपके ऑप्शन है ए स्ट्रेट सीधा, बी एस शेप एस आकार, डी सी डायगोनल विकर्ण, डी राउंड गोल। इसका सही जवाब है बी एस शेप एस आकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, by what name French lacing is known? French lacing को किस नाम से जाना जाता है? आपके ऑप्शन है ए कॉम्बिंग कंघी करना, B back combing, back C back brushing, D reverse combing उल्टी कंघी। इसका सही जवाब है B back combing. Next question है, how many parts of hair divided to do thermal hair styling? Thermal hair styling करने के लिए बालों को कितने भागों में विभाजित किया जाता है? आपके ऑप्शन है ए टू दो, बी फोर चार, सी फाइव पाँच, डी सिक्स छः। इसका सही जवाब है बी फोर चार। हमारा अगला प्रश्न है, what is needed to style hair to get fullness? बालों में फुलाव देने के लिए क्या आवश्यक है? ए टू स्ट्रेटन हेयर, बालों को सीधा करें, बी कर्ल हेयर एंड्स, बालों को अंतिम भाग को कर्ल करें, सी कॉम्बिंग टुवर्ड्स स्कैल्प, खोपड़ी की ओर कंघी करना, डी गिव वॉल्यूम, बालों को में फुलाव देना। इसका सही जवाब है सी कॉम्बिंग टुवर्ड्स स्कैल्प, खोपड़ी की ओर कंघी करना। हमारा अगला प्रश्न है, to get visible layers in hair styling which cosmetic to used? Hair styling में विभिन्न भागों को अलग दिखाने के लिए कौन से उत्पाद को प्रयोग करते हैं? आपके ऑप्शन है A setting lotion, B mousse, C hair spray, D above all उपरोक्त सभी। इसका सही जवाब है डी अबव ऑल उपरोक्त सभी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which styling products is applied to set short hair. छोटे बालों को सेट करने के लिए किस स्टाइलिंग उत्पाद का प्रयोग किया जाता है? आपके ऑप्शन है A wax, B setting lotion, C hair spray, D coloured spray. इसका सही जवाब है B setting lotion. Next question है, what to do you call study of hair and its diseases with care. बाल के अध्ययन, रूप और देखभाल को क्या कहते हैं? आपके ऑप्शन है ऑनिकोलॉजी, बी ट्राइकोलॉजी, सी बायोलॉजी जीव विज्ञान, डी हेयरोलॉजी बाल का ज्ञान। इसका सही जवाब है बी ट्राइकोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the meaning of hair designing in traditional hair styling. पारंपरिक केश सज्जा में हेयर डिजाइन का क्या अर्थ है? इसका सही ज-, इसके ऑप्शन, आपके ऑप्शन है A layer, B volume, C line, D diagonal. इसका सही जवाब है बी वॉल्यूम। हमारा अगला प्रश्न है, what is the best way of brush hair. बालों को ब्रश करने का सबसे अच्छा तरीका कौन सा है? आपके ऑप्शन है A divide hair in two parts, बालों को दो भाग में विभाजित करके, B use brush continuously, hair brush को लगातार चलाकर, C you use hard hand wheel brushing, scalp पर सख्त ब्रश करके, D brush at the end, brush अधिकतर बालों के अंतिम भाग पर करके। इसका सही जवाब है B use brush continuously, hair brush को लगातार चलाकर। अगला प्रश्न है, twisting is a technique of which hair styling. Twisting styling की कौन सी तकनीक है? आपके ऑप्शन है ए वेट गीली, बी ट्रेडिशनल पारंपरिक, सी थर्मल ताप द्वारा, डी आयरनिंग द्वारा। आपका सही, आपका सही जवाब है बी ट्रेडिशनल पारंपरिक। हमारा अगला प्रश्न है, on what factor hair styling depends on. Hair styling किन कारणों पर निर्भर करती है? आपके ऑप्शन है ए स्कैल्प कंडीशन सिर की स्थिति पर, बी हेयर लेंथ बाल की लंबाई पर, C softness of the hair बालों की मुलायमपन पर, डी ऑल अबव उपरोक्त सभी। इसका सही जवाब है डी ऑल अबव उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which product is used for longer last lasting of curls on fine texture of hair. बढ़िया बनावट के बाल पर कर्ल को अधिक देर तक स्थिर रखने के लिए किस उत्पाद का प्रयोग किया जाता है? आपके ऑप्शन है A hair spray, B hair gel, C mousse, D setting lotion. इसका सही जवाब है सी मूज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is the part और अटैचमेंट ऑफ द ड्रायर. निम्न में से कौन सा ड्रायर का अटैचमेंट है? आपके ऑप्शन है A nozzle, B hot comb, D diffuser, D hot brush. इसका सही जवाब है ए नोजल।
ये हमारे आज के वीडियो का अंतिम प्रश्न है। During soft press up to what percentage the hair are straightened. Soft press के दौरान बाल कितने प्रतिशत तक सीधे होते हैं? आपके ऑप्शन है A forty to sixty percent, B fifty to seven, fifty to sixty percent, C sixty to seventy percent, D eighty to ninety percent. इसका सही जवाब है सी सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट। अगर अगर आपको हमारा ये आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियोस आपको समय पर प्राप्त हो से हो, हो सकें। अगर, अगर आप हमारे वीडियो में कोई सुधार चाहते हैं तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।